Constitutional Development of India भारत का सम्वेधानिक विकास तो हम लोग भारत के सम्वेधानिक विकास को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं एक East India Company के अंडर में, British East India Company के अंडर में और दूसरा British Crown के अंडर में तो इसमें ये है कि देखें 1858 तक किसका शासन था? East India Company का उसके बाद किसका हो जाता है? British Crown का शासन हो जाता है तो जग तक 1858 तक East India Company का सासन रहता है तब तक Britain की Parliament अलग-अलग Act और अलग-अलग Charter बना के Company के शासन पे नियंदरन कर दी थी फिर 1858 से जब वो खुद भारत का शासन अपने हाथों में ले लेती है तब वो फिर से वही अलग-अलग Act और अलग-अलग Charter बना के बनाती है तो यही सब चीजे जो Act और Charter है यह भारत के समिधान के विकास में इनको समलित किया गया है तो यह जो Charter है इसमें मैंने जितने भी Important है वो cover करे है और बीच वीच में जो और Act आए होंगे वो डिसकस कर दूँगी तो इसके पहले जो आया Regulating Act 1773 PIRS India Act of 1784 Charter Act 1793 Charter Act 1813 Charter Act 1833 Charter Act 1853 उसके बाद जो अंडर British Crown थे वो Government of India Act of 1858 Indian Council Act 1861 Indian Council Act 1892 Indian Council Act 1909 Government of India Act 1990 Government of India Act 1935 Crips Proposal The Crips Prasthau जो था Cabinet Mission 1946 Mountbatten Plan 1947 31 December 1600 को Britain की महरानी Elizabeth प्रथम ने एक फर्मान जारी किया था 31 December 1600 को Britain की महरानी Elizabeth ने एक फर्मान जारी किया था उस फर्मान के एक और्डिंग पूर्वी देसों के साथ वैपार करने के लिए जो शेयर होल्डर्स थे उनकी कमपनी को 15 वर्षों के लिए वैपार करने का एक अधिकार प्रदान किया गया था कितने वर्षों के लिए 15 वर्षों के लिए वैपार करने के लिए एक अधिकार प्रदान किया था तो इसी समय East India Company Ashtitum में आई 31 December 1600 को ब्रिटिन की महरानी ऐलीजावेट ने एक फर्मान जारी किया था उस फर्मान के एक और्डिंग पूर्वी देशों के साथ वैपार करने के लिए जो सेयर होल्डर्स थे उनकी एक कमपनी को 15 वर्षों के लिए वैपार करने का एक अधिकार दिया गया था तो यह जो कमपनी इसके प्रशासन को एक परशद को सौपा गया था एक परशद को सौपा गया था उस परशद में एक गवर्णर होता था और 24 अनसदस होते थे जो इसका प्रशासन को करते थे तो उसमें कितने एक गवर्णर थे और 24 अनसदस थे तो इससे अब कोश्चिन क्या बना है 1600 का जो चार्टर एक्ट है भारत में इस इंडिया कंपनी के स्थापना किस चार्टर एक्ट के द्वारा होती है तो किस चार्टर एक्ट के द्वारा होती है 1600 जो 1600 का चार्टर एक्ट था उसके तहत होती है भारत में इस इंडिया कंपनी के जो कंपनी के स्थापना होती है वो 1620 के तहत होती है उसके बाद 1726 का चार्टर आता है इस चार्टर एक के एकॉर्डिंग कोलकत्ता, मुंबई तथा मदरास प्रेसिडन्सियों के जो गवर्नर थे उनकी परिशत को विधी बनाने की सकती दी गई थी मिन्स कानून बनाने की सकती दी गई थी 1726 के चार्टर एक के द्वारा कोलकत्ता, मुंबई और मदरास प्रेसिडन्सियों के गवर्नर थे उनकी परिशत को कानून बनाने की सकती दी गई थी तो अब इसमें क्या बना कि इंग्लैंड इस्तित कंपनी के बोर्ड आफ डिरेक्टर को कानून निर्मार का जो अधिकार था वो किस चार्टर एक के द्वारा गवर्नर था था उसकी काउंसिल के सदस्यों को मतब परिशत के सदस्यों को दिया गया था तो कौन सा चार्टर एक था 1726 के चार्टर एक के द्वारा दिया गया था अधिकारिये इसके बाद अब यह इंपॉर्टेंट चार्टर एक है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 तो देखिए इसके कॉर्डिंग क्या होता है देखिए 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट में इस समय जो था क्या 1773 के करीब जो ब्रिटिन के प्रधान मंत्री थे वो लौड नौट थे तो लौड नौट ने एक सीक्रिट कमीटी गठिद करी थी और उसके सेपारिस पे एक आक्ट पारिद करा तो इसी एक्ट को 1773 का इसका उद्देश से ये था कि जो कमपनी के शाशन में जो दोस हैं तो उनी को दूर करने के लिए या उसे नियंतरित कमपनी को नियंतरित करने के लिए कहां पे भारत में भी और ब्रिटिन में भी इस एक्ट को पारिद किया गया था इस एक्ट को लाया गया था कमपनी के 235 अधिरह्त धाया गांगे गया थे अंग्रेजी चैत का गवर्नर जनुर जाने लगा तो बंगाल मुंबई व मंद दरास तीनो प्रसीडेनसी जो एक दूसरे स्वतन ते थी इस अध्यम के द conservation के आधिन करके बंगाल के गवर्नर को तीनों प्रेसिडंसियों का गवर्नर जनरल बना दिया गया जो अलग अब जो गवर्नर थे वो बंगाल की गवर्नर जनरल के आधीन काम करेंगे आधीन रहेंगे सासन की समझ सैनिक जो थी सैनिक सक्ती जो थी या सिविल सक्ती जो थी ये सारी Governor General उसकी चार सदसी परिशत को सौब दी गई इस Act के दौरान 70-74 में कलकत्ता में एक सर्वोश नाले की स्थापना की गई थी जिसके नायदीज जो थे सर एलिजाह इंपे थे जो इस सर्वोश नाले की स्थापना की गई थी उसके जो मुख नायदीज थे वो सर एलिजाह इंपे थे और तीन अन नायदीज भी थे लिम्मेंस्टर, चैंबर्स और हाइट ये एक अभिलेक ने आला था इसके विरुद अपील जो है वो प्रीवी काउंसिल में होती थी इस अधियम के द्वारा जो कंपेनी के कर्मचारी थे अगर उनके पास लाइसेंस नहीं है तो उनको वैपार करने का प्रतिबंद लगा दिया गया था मतब बीना लाइसेंस के वो अब वैपार नहीं कर सकते थे इसके बाद एक अक्ट और आता है 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद एक्ट ऑफ सेटलमेंट 1781 तो ये जो एक्ट था ये रेगुलेटिंग एक्ट में जितने भी दोस्त थे उनको दूर करने के लिए बिटिस संसत के प्रवर समित के अध्यस से एक एड़बंट वर्ग उनकी सलाप के आधार पे एक एक्ट पारित किया गया जिसे एमेंडिंग एक्ट या बंगाल जुडिकेचर एक्ट के नाम से भी जाना जाता है रेगुलेटिंग एक्ट जो 7073 का रेगुलेटिंग एक्ट था उसमें जो दोस्त थे उसको दूर करने के लिए बिटिस संसत के प्रवर समित के अध्यस एड़बंट वर्क ने एड़ मंड वर्क ने उसके सुझाओं के आधार पे ये एक्ट लाया गया और इस एक्ट को हम लोग एमेंडिंग एक्ट या बंगाल जुडिकेचर एक्ट या एक्ट ऑफ सेटल्मेंट के नाम से भी जानते हैं इस एक्ट के द्वारा कलकता की सरकार को बंगाल बिहार औरीशा के लिए कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया तो इस तरह कलकता की सरकार को कानून बनाने के दो सोर्स हो गए कौन कौन से एक 1773 का जो regulating act था वो और act of settlement इस act के दौरा जो governor general की परिस्तती उसे सर्वोच नियाले की अधिकारता से मुग्द कर दिया गया means अगर यह जो परिशाद है यह कोई कानून बनाती है तो उसे सर्वोच नियाले के पास अप्रोल कराने की कोई जरती है को अपना कानून खुद बना सकती है और इस act के दौरानी सर्वोच नियाले की जो सकती ती उसको सीमित करके उसकी राजस अधिकारता को समाप्त कर दिया गया और इसकी राजस अधिकारता को समाप्त कर दिया गया तता राजस मंडोलों की भी इस्थापना करी गई इसके स्थापित हुआ तो इस एक्ट के द्वारा क्या था कंपनी के मामलों में बिटिस सरकार का जो पहली बानियंतर स्थापित हुआ था वो 1784 के पिट्स इंडिया यह एक्ट के द्वारा ही स्थापित हुआ था इसलमऄ यह कह सकते हैं कि जो एक्ट था वो इस प्रुप् parked के मामलों में बिटिस सरकार का पहली पार जुन अंतर था वो 1784 के पीड्स इंडिया अट के द्वारा ही स्थापित हुआ था इस एक्ट के द्वारा कमपेणी के वैपारिक और राजन्यातिक मामलों को अलग-अलग कर दिया गया Court of Director के हातों मेंवेपारिक मामले दिये गए और Board of Control के हातों में राजनیतिक मामले दिये राजनیति मामले जैसे算ik, asanic या राजस्व संबन दी तो ये जो Board of Control थे इसके 6 सदस्टे थे इस एप्ट के द्वारा Governor General की परशट की जो संक्या 4 थी उसे कम करके तीन कर दिया गया था और प्रांती परशत के सदस्यों की जो संक्या चार थी उसे भी कम करके तीन कर दिया गया था और इनी सदस्यों में से एक प्रांत का सेना पती भी बनाया जाता था प्रांती परशत के सदस्यों की संक्या जो थी वो चार से तीन कर दी गई थ केंदि शाषन का अनुपालन अगर सही ढंग से नहीं हो रहा है तो प्रांती सरकार को हटा सकती थी कौन गवर्नर जर्नल गवर्नर को सकती प्रदान करी गई ती कि अगर सरकार को बर्खास्त कर दे इस एक्ट के द्वारा कंपणी के कर्मचारियों को उपहाल लेने पे प्रति परिश्यत की सदस्थन के चार से कम करके तीन कर दी गई थी और अगर केंदी साशन का अनपालन सही धंग से नहीं हो रहा है तो गवर्नर जनर प्रांती सरकार को बरखास यह अटा सकता था इस एक्ट के द्वारा कंपनी के कर्मचारियों को उपहाल देनी का प्रतिबंद भी लगा दिया गया था इसके बाद 1786 का एक्ट आता है इस एक्ट के द्वारा गवर्नर जनर को अगर कोई स्पेशल कोई भी कंडिशन होती है तो उसमें अपने परिश्यत के निर्ने को निरस कर सकता था हटा सकता था अपने निर्ने को लागू कर सकता था means इस एक्ट के जरि एक्ट में गवर्नर जनर को प्रदान सेनापती की सकती भी प्रदान की गई थी तो सबसे पहले बाग जिस गवर्नर जनर को इधिकार प्रदान किया गया था वो थे लौर्ड कॉन थे लौर्ड कॉन वलिस इसके बाद 1793 का चार्ट आता है इस एक्ट के मादम से कंपनी के अ इसके अधिकार को 20 वर्षों के लिए बढ़ाया गया था कंपनी के और नियंत्रक जो बोर्ड आप कंट्रोर के सदस्यों को भारती राजस से वेतन देने की बात कही गई थी अब इनसे क्या क्या कोशन बनें किस एक्ट के द्वारा गवर्णर जनल के सदस्यों की संख्या 4 से 3 कर दी गई थी तो 1784 के पीट्स इंडिया एक्ट के द्वारा जो नियंतरक मंडल था उसके सदस्यों को भारती राज़त से वेतन देने का प्रावाधान किस एक्ट के द्वारा किया गया था तो किस एक्ट के द्वारा किया गया था 1793 का जो चार्टर था उसके द्वारा किया गया था क्या किया गया था नियन्तर मंदल के सदस्कों को भारती राजस से वेतन देने की बात की गई थी किस एल्ट के द्वारा γवर्नर जernal को अपनी परिशत के निर्णयों को अश्विक्रत करने की सक्ती दे दी गई थी वो खुद कानून बना सकता, उसे कोई सला लेने की जरूरत, उसके लिए बाद नहीं था, किसके लिए बाद नहीं था, कि वो अपनी पश्चत के निर्ने को माने, तो ये था Charter Act 1793, पिट्स इंडिया Act के तहट Board of Control का अध्यच कौन होता था, तो बिट्स मंत्री मंदल का एक स कम्पनी के मादों, बिट्स सरकार का पह्ली बार नहीं था कब इस्तापित हुआ था? कब इस्तापिता – 1784, में पिट्स इंडिया Act के तहट, कम्पनी के कर्मचारी को उपाल लेने पे प्रतिबंद किस Act के दारां लगा गया था से, किस Act के तहट लगा एक तहट लगा क्या क्या अलागे Court of Director के हाथों में वैपारिक मामले और Board of Control के हाथों में राजनेतिक मामले दिये गह थे वो सबसे पहले कौन सा Governor General था और किस अधनियम के द्वारा और मुख सेनपती दोनों की सक्ति प्राइन की गई थी वो पहला गवर्नर जनरल कौन था और किस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल तता मुक सेनापती दोनों की सकती प्रदान की गई थी तो लॉर्ड कॉन्वलिक्स को सबसे पहले गवर्नर जनरल और मुक सेनापती दोनों की सकती प्रदान की गई थी किस act के द्वारा सर्वोछ नैले की अधिकार्ता से जो गवर्नर and General की परशत ती कौॉनसल से मुखद कर दिया गया था means उसे कोई भी कानूर अगर बनाता है तो सर्वोछ नैले से एप्रूबर करानी की कोई जरूरत नहीं थी तो ये किस Act के द्वारा हुआ था ये 1781 के Settlement Act के द्वारा हुआ था और 1781 Settlement Act का दूसरा नाम क्या था Amending Act या Bengal Judicature Act और ये Act क्यों आया था ये Act Regulating Act में जो व्यापत दोस्त थे उन्हें दोस्त थे उन्हें दूर करने के लिए Act लाया गया था ये किसके सुझाओ पर आया था एडमर्ड वर के सुझाओ पर आया था और जो 1773 का Regulating Act था उसको किस की किस जो कमेटी थी वो किसकी थी किसके से पारिस पर पारित किया गया था वो कौन थे तो वो थे बिटिस प्रदानमंती लौड नौड थे